वेलकम तो एनदर वीडियो और फ्रंटेंड वैब डिवेल्मेंट सीरीज दिस इस डूट पॉइंटी और टुड़े वो यह गून आ टॉक अबॉट सम इंपोर्टेंट प्रोपर्टीज इन सी एसेस अगर आप इस चैनल पे न्यूँ है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल ऐकन प्रेस कर दें ताकर मेरे नेक्स्ट वीडियो अप्रोट करने पे आपको नोटिफिकेशन आ जाए तो चलिए शुरू करते हैं बीने टाइम जाय किये पहले हम टेक्स की कुछ प्रोपर्टीज की बात कर लेते हैं कलर की प्रोपर्टी टेक्स के कलर को चेंज करने के लिए जूरू होती है जो हम पहले कर चुकी है लेटर्स के दरमियान स्पेस अज़ेस करने के लिए letter spacing की property use होती है CSS में value देने के काफी units होती है mostly हम pixel या m use कर रहे होती है unit की conversion का chart मैंने आपको दे दिया है आप कोई भी unit use कर सकती है यहाँ मैं 2 pixel लिख लेता हूँ इसी तरह हम words के दर्मियाद spacing adjust करने के लिए word spacing की property use होती है इसको मैं 10 pixel लिख लेता हूँ text को left, right या center align करने के लिए हम text align के property use करते हैं मैं text को center कर लेता हूँ text transformation से हम text को uppercase, lowercase या capitalize कर सकती है capitalize का मतलब यह कि words का पहला alphabet capital होजेगा मैं इसको uppercase कर लेता हूँ text को underline करने के लिए text decoration के property use होती है इसी property से हम text को overline या line through कर सकती है अब यह property जो हमने use कि इनको एक दवा run करके देख लेती है अब हम font की properties की बात कर लेती है तो अगर हमने font change करना होतो हम font family के property use करती है value में हम simply font की family का नाम दे देती है अगर google का कोई font use करना होतो font.google.com पे जाते है font के plus icon पे click करते है इसे open करके link वाली line को copy करके head section में paste कर देते है और font वाली line को css वाली file में paste कर देते है इसी तरह font style से text को italic कर सकते है font size से text का size change कर सकते है और font weight की property से हम text का weight change कर सकते है इसकी value हम lighter, normal, bold, bold, bolder या फिर 100 से लेके 900 तक कोई भी numeric value दे सकते है मैं इसकी value 900 रख देता हूँ ताके यह maximum bold होजे अब इसको run करके देख लेते है anchor tag के चार सब selectors होती है link, hover, active and visited इनको लिखने के लिए a tag के बाद colon लगा के इनका नाम लिखते है पहले इन चारों के लिए different colors लिख लेता हूँ फिर इनको run करके देख लेंगे ताके difference clear होजे link वाला selector default होता है मतलब normally हमारे पास यही styles होंगे hover वाले style तब apply होंगे जब cursor को anchor tag पे लेके जाएंगे cursor वापिस move करने पे style दुबारा normal होजेंगे इसको click करके रखने पे जो style शो होंगे वो active में लिखती है click को छोड़ने पे दुबारा से style normal होजेंगे और visited वारे style तब apply होंगे जब anchor tag में लिखा हुआ पास हम visit करके वापिस आके देखेंगे list के style की बात कीज़े तो order list के लिए हमने पहले ही पास्टाइप पढ़ ली हुई है और order list के लिए list style के properties उस होती है इसमें हम disk, circle या scale लिख सकते हैं default में ये disk होता है आज के लिए इतने ही रखते हैं next video में हम background properties को देखके parallax website बनाएंगे और उसके साथ box moral को discuss करेंगे तो मिलते हैं next video में तब तक के लिए अलाहाफेश